और एक बड़ी खबर आपको दे दे, कोरोना ब्रेकिंग है ये, 24 गंटों में कोरोना वाइरस के कुल 196 नए मामले सामने आया है, देश में कोरोना का 0.56% positivity rate है, और 24 गंटों में कोरोना वाइरस के 196 नए केसिस रेजिस्टर किये गए हैं और चीन में कोरोना विसफोर्ट के बीच हालात लगातार खराब हो रहे हैं, नया फैसला लिया गया, चीन में विदेशी आतनों के लिए कोरिंटीन policy में बदलाओ किया गया, चीन में विदेशी पैसेंजर को अब कोरिंटीन होने की जरूरत नहीं है बाजारों में जल्द आएगी भारत बायोटेक की नेजल वाक्सीन ये बहुत राहत की खबर है निजी अस्पतालों में 800 रुपए होगी इसकी क्यमत ये सूत्र बता रहे हैं और 800 रुपए के साथ GST और अस्पताल का चार्ज भी लगेगा तो जो rates सामने आएगे हैं नेजल वाक्सीन के वो 800 रुपए प्लस GST होगा और अस्पतालों का चार्ज भी लगेगा ये निजी अस्पतालों में 800 रुपए की होगी नेजल वाक्सीन जल्द बाजार में जल्द मार्केट में आएगी नेजल वाक्सीन इसकी मंजूरी सरकार द चुकी है